नमस्ते दोस्तों, आज हम बनाएँगे बैगन की बहुत ही नई और मज़ेदार रेसिपी। आज से पहले आपने ऐसी रेसिपी नहीं देखी होगी, तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने तीन बैगन ले लिए हैं और यहाँ पे हमने कद्दूकस ले लिया है। तो कद्दूकस हमें थोड़ा मोटा वाला ही यूज़ करना है। तो बस अब हम कद्दूकस कर लेते हैं अपने बैगन को। तो बैगन आपको कोई भी शेप के मिल जाए, कोई भी दिक्कत नहीं है, क्योंकि हमें आखिर में उन्हें कद्दूकस ही करना है। तो इस तरीके से हमें उन्हें कद्दूकस कर लेना है। मोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट करने से इनमें लच्छा थोड़ा बड़ा होता है। तो देखिए हमने सभी को ग्रेट कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो अब हम इसको रख देंगे साइड में और जल्दी से बना लेते हैं हम मसाला। तो यहाँ पे एक कटोरी हमने ले ली, इसमें हल्दी पाउडर डाल दिया है, एक चम्मच रेड चिली पाउडर और यहाँ पे मैं एक से डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डालूँगी। साथ ही में मैंने एक छोटा चम्मच गरम मसाला डाल दिया है और एक चम्मच मैंने छोटा कस्तूरी मेथी डाल दी है, स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया। अब हम इसमें पानी डालेंगे, उसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इस तरीके से मिक्स करने से जो मसाला है ना हमारा, वो बहुत ही अच्छे से फूल जाएगा और जो हम जब सब चीज़ की बनाएंगे ना तो बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो चलिए हमने यहाँ पे पैन रख दिया है। पैन में मैंने सरसों का तेल ही डाला है। इस रेसिपी में सरसों का तेल ही आप डालिएगा, बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हमने इसमें जीरा डाल दिया है, साथ में एक पिंच मैंने हींग ऐड कर दी है और यहाँ पे हम डालेंगे साबुत धनिया। तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पे साबुत धनिया लिया है, आप चाहें तो क्रश करके भी डाल सकते हैं। और इसको हम मेन फ्लेवर देंगे सौंफ से। तो जो हमारी इस रेसिपी में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, सौंफ को आप बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो जब सब मसाले हमारे अच्छे से भुन जाएंगे तब मैंने यहाँ पे पाँच छः लहसुन की कलियों को महीन महीन काट लिया है और इसको भी हम चलाते हुए अच्छे से भूनेंगे ताकि तेल में लहसुन का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया तरीके से आए। तो अब हम डाल देंगे इसमें दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिनको हमने ऐसे ही रफली कट कर लिया था। तो इनको भी हम चलाते हुए अच्छे से भून लें। तो बस फ्लेम को यहाँ पे लो ही रखना है। तो अब हम साथ में इसमें ऐड कर देंगे थोड़ी सी मटर। तो यहाँ पे मैंने फ्रोज़न मटर का यूज़ किया है, फ्रेश मटर भी अब मार्केट में आने लगी है, आपको मिल जाए तो आप वो ज़रूर डाल लीजिएगा। तो बस इसको हम चलाते हुए मटर और प्याज को एक साथ में ही भून लेंगे। तो प्याज और मटर को हमने चलाते हुए एक से दो मिनट के लिए भून लिया। इससे हमारी मटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। अब जो हमने मसालों का घोल बनाया था उसको हम डाल देंगे और इसको हम अच्छे से लो फ्लेम पे चलाते हुए भून लेंगे। तो बस इसको हमें चलाते हुए अच्छे से भून लेना है।
साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर। तो यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को महीन महीन काट लिया है। आप चाहे तो यहाँ पे इसकी प्यूरी भी बना के डाल सकते हैं। तो बस सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे और इसको कवर करके हम अच्छे से पकने देंगे। तो इसको पकते हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं। आप देख सकते हैं हमारी सभी चीज़ें अच्छे से पक गई हैं और सॉफ्ट भी हो गई हैं। इनमें से तेल भी अलग हो गया है। तो लीजिए हमारा मसाला बन के बिल्कुल तैयार है। अब हम डाल देंगे इसमें अपना कद्दूकस किया हुआ बैगन। तो बैगन को भी हम मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बस इसी तरीके से हमें मसाले और बैगन को चलाते हुए एक दो मिनट तक भून लेना है, क्योंकि बैगन हमारा कच्चा है ना, हमने इसको कच्चा ही कद्दूकस किया था। तो बस चलाते हुए हम एक दो मिनट तक इसको भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन भी हट जाए और ये थोड़ा सा सोंधा हो जाए। तो बस इस तरीके से हम इसे चलाते हुए बढ़िया तरीके से भून लेंगे। यहाँ पे आप फ्लेम को चाहे तो थोड़ा मीडियम भी कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आती है क्योंकि बैगन में पानी होता है तो थोड़ा बहुत पा, पानी बैगन रिलीज़ करता है। तो चलिए हमने बैगन को भून लिया है, अब हम इसको कवर करके अच्छे से पका लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसे पकते हुए तीन से चार मिनट हुए थे, अब हम इसको एक बार चला लेते हैं। देखिए अब कितना बढ़िया हमारा बैग भुन रहा है, कलर तो कितना बढ़िया इसमें आया है। तो अब इस स्टेज पे मैं डाल दूँगी इसमें आधा नींबू। अगर आपके पास नींबू ना हो तो इस स्टेज पे आप इसमें आमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। तो बस नींबू को हमने इसमें डाल दिया है, इसको हम मिक्स कर देंगे। तो हमने मिक्स कर दिया है। बस अब हम एक से दो मिनट के लिए ही इसे पका लेंगे ताकि ये अच्छे से सौंधा भी हो जाए और जो नींबू हमने डाला है उसका फ्लेवर इसमें बहुत ही बढ़िया तरीके से। तो लीजिए हमारी सब्ज़ी बन के बिल्कुल तैयार हो गई है। एकदम नई रेसिपी है ना, तो आप देख सकते हैं इसने तेल भी बढ़िया तरीके से कोनों कोनों में रिलीज़ कर दिया है। तो चलिए गैस के फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसको कर लेते हैं सर्व। तो देखिए लग रहा है ना कितना ज़्यादा बढ़िया। आप चाहे तो इसे beigan ka Berta भी बोल सकते हैं, लेकिन इसे बनाए हमने बिल्कुल अलग अंदाज में, एकदम अलग तरीके से। तो बैगन के भरते से इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट होता है। इतना तो मैं कह ही सकती हूँ कि बैगन के भरते से ये बहुत ही आसानी से बन जाता है और टेस्ट तो इसका इतना लाजवाब होता है कि आप जब इसे बना लेंगे ना फ्रेंड्स, तो आप बाकी सारे पुराने भरता बनाने के तरीके भूल ही जाएंगे, क्योंकि इतनी इंस्टेंट, इतनी झटपट ये रेसिपी बन के तैयार होती है। ना बैगन भूनने का झंझट और ना ही कोई परेशानी। तो बस इसी तरीके से आप भी इसे बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। बस इसके साथ में दाल बनाइए, एंजॉय करिए और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अपनी नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।